Hello hello everyone, welcome to my channel. और कैसे हो आप सब? आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। और प्लीज़ चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा और बेल आइकन की बटन को दबा दीजिएगा, जिससे ना मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। अभी मॉर्निंग का टाइम है, एकदम सुबह सुबह साढ़े पाँच बज रहे हैं और मैं ऊपर आई थी थोड़ा सा घूमने के लिए। अच्छा लग रहा था और ऐसा लग रहा था मैं ही बस उठ गई हूँ क्योंकि कोई नहीं दिख रहा था आजू बाजू में, कहीं भी कोई नहीं दिख रहा था। तो बस मैं उठ के आई आई हूँ, छत पर घूम रही थी और मैंने सोचा बस यहाँ पर मैं हाँ झाड़ू लगा लेती हूँ। तो बस उठते से ही झाड़ू बर्तन यही काम होते हैं हम हाउस वाइफ के। और बहुत ही ज़्यादा मतलब मेरी ना तबीयत थोड़ी सही सी नहीं चल रही है ना, इस वजह से हाँ हिम्मत भी नहीं हो रही थी सोते मतलब है ना तकलीफ़ भी हो रही थी सोने में। और यहाँ देखिए मेरे पेड़ पौधे कितने अच्छे दिख रहे हैं और अच्छा लगता है सुबह सुबह इनको भी देखती हूँ मैं आके तो अच्छा फील होता है। हाँ नीचे आ गई थी और मेरा काम अभी कुछ भी नहीं हुआ है। हाँ रात को भी मैंने, कल मैंने बताया था कि मेरी बिल्कुल भी तबीयत सही नहीं है तो इस वजह से रात को ना खाना पीना खा के और थोड़ा बस बहुत बैठी होंगी और उसके बाद बस मैं सो गई थी। तो आज मेरा किचन विचन कुछ भी साफ़ सुथरा नहीं है। तो बस आधा घंटा हुआ ही था और चाय की तो आप लोगों को पता है सुबह सुबह चाय मिलना ही चाहिए, अलग ही एक तलब होने लगती है। तो बस मैंने सबसे पहले मैंने सोचा चाय बना लेती हूँ। पहले ये लोग सभी अभी सब सो रहे हैं, उठे ही नहीं हैं। तो मैं यहाँ पर अभी फटाफट से काम भी देखती हूँ और जितना हो पाता है कर लूँगी, नहीं तो मैं फिर बैठ जाऊँगी क्योंकि मैं कल से ना मेरे साथ यही हो रहा है, मैं बैठ बैठ के ना आ, काम कर रही थक जाती हूँ तो। तो फिर थोड़ी देर बैठ जाती हूँ, फिर करने लगती हूँ। तो इस तरीके से मेरा काम जो है वो हो रहा है। मैंने मलाई जितनी दूध के ऊपर थी वो मैंने रख दी और देखिए कार्तिक उठकर आ गया है, उसका टाइम क्योंकि अभी होने वाला है, मैं यहीं से आवाज़ लगा देती हूँ तो वो उठ जाता है। हाँ सुबह के सात बज गए हैं और यहाँ पर मैंने झाड़ू लगा ली, चाय भी हाँ मेरी बन गई थी तो बस मैंने चाय अभी बनाई है। और इसके बाद मैं कार्तिक को टिफ़िन में आज उसको पोहा ले जाना है, वो कल से बोल रहा है तो बस थोड़ा सा मैं पोहा उसके लिए बना देती हूँ।
तो यहाँ कार्तिक रेडी हो गया है एकदम तैयार जाने के लिए स्कूल। तो वो अपने आप से ही पूरा जो तैयार है ना वो हो जाता है खुद से ही, मुझे ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती अब, खुद से ही सब कुछ पहन लेता है अच्छे से। और बस यही बोल रहा था, मम्मी कितनी देर लगेगी, कितनी देर और। और देखिए किचन के पास आके तैयार होके एकदम जूते वूते पहन के आ गया। तो वही मैं उसको चिल्ला रही थी, जूते नहीं पहनना था जब जाते समय पे जाते हैं जब पहनना चाहिए। तो वो कोई बात नहीं, बच्चे हैं, बच्चे करते ही हैं। तो बस उसका मैं हाँ यहाँ पर मैंने टिफ़िन बना दिया है।
मॉर्निंग एवरीवन, और कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। अभी अभी मैंने चाय बनाई है और रोटी मैं काफ़ी देर की हूँ और इतना ज़्यादा इतना ज़्यादा मतलब हाथ पैर बहुत दर्द कर रहे थे और मेरी कमर चारों तरफ बहुत दर्द हो रही है, तो मैं सो ही नहीं पा रही थी। मैंने चाय ही बनाई हूँ और उठ के मैंने झाड़ू वाड़ू बर्तन सारा काम तो कर लिया था, लेकिन फिर मैं पोहा बनाने वाली थी कार्तिक के टिफ़िन के लिए। तो जैसे ही बनाने बैठी तो फिर सर घूमने लगा, चक्कर आने लगे। तो इस तरीके से ना फिर मेरे हस्बैंड ने कार्तिक के लिए मतलब मैंने सारी चीज़ें तैयार करके रख ली थी और खड़े खड़े फिर मेरा हिम्मत नहीं हो रही थी तो मेरे हस्बैंड ने बना के दे दिए। बोले कि बैठ जा, फिर मैं बना दे रहा हूँ, तो उनने बना दिए। और अभी भी मैं सोच रही हूँ बज गए हैं धीरे धीरे साढ़े आठ बज गए हैं। सुबह पाँच साढ़े पाँच बजे से उठे उठे साढ़े आठ बज गए हैं। कार्तिक स्कूल चला गया है, छोड़ने गए हैं और मैं अभी बस फटाफट से मुझे खाना बनाना है तो वही मैं सोच रही हूँ बना कैसे बनाऊँ। तो बस थकान को ना लेके खड़े रहेंगे ना तो कुछ भी नहीं होगा, इसीलिए प्रोटेक्ट मतलब एकदम <laughs> एनर्जी के साथ अपना जो काम है वो स्टार्ट करते हैं फटाफट से, दूर रखते हैं अपनी जो <laughs> क्या कहते हैं उसको, हाँ थकान को भूल जाते हैं कि कुछ हो रहा है या नहीं। तो अगर अभी से का, काम स्टार्ट कर दूँगी ना तो काम करते रहूँगी ना तो फिर सब ठीक हो जाएगा, मुझे ज़रूरत नहीं पड़ेगी दवाई ववाई की। तो बस मैं काम शुरू कर रही हूँ और बस खाना मुझे बनाना है। आ गए हैं कार्तिक को छोड़कर, आज पोहा बना दिए है ना, हम थक गए बहुत ज़्यादा। वही मैं सोच रही काम काम कैसे करें, चारों तरफ मेरी कमर बस दर्द हो रही है घूम घूम के <laughs> गोल गोल घूम के, है ना।
चलें डॉक्टर को दिखा दे।
नहीं, हम काम ही में ठीक हो जाएंगे। अभी आप लोगों से मैंने बताया नहीं, डॉक्टर ज़रा सा कुछ हुआ नहीं चले डॉक्टर के पास। <laughs> और मेरे को डॉक्टर के पास जाना बिल्कुल पसंद नहीं शुरू से ही।
घर पे ही ठीक हो जाऊँगी तो बस खाना बनाते हैं फटाफट से दा, दाल चावल बना दे रहे
हाँ सिंपल सा खाना बना दे।
कि कुछ और दाल चावल।
और चने की दाल बना दे हो तो। नहीं है।
नहीं है यार, कहाँ है? ख़त्म हो गई है। मालूम ग्रोसरी भी ख़त्म होने वाली है। सोच रहे हैं चार पाँच दिन और कट जाए तो होली आ जाए तो मतलब होली के पहले ले आएँगे। तो बिल्कुल जाने का टाइम नहीं था। पाँच दिन और मतलब दो चार दिन और अच्छे से काम कर लेते हैं, फिर उसके बाद ना सही हो, सही बोलते हैं आप लोग, इतना काम करूँगी तो मैं वाकई में थक जाती हूँ। तो आज ना कुछ हो नहीं रहा है, बस यही है, थोड़ा सा हाथ पैरों में तकलीफ़ हो रही है। ये मालूम है, सवेरे बिल्कुल हिम्मत नहीं हो रही थी खड़े होने की भी। पाँव में ऐसा लग रहा था कहाँ ऊपर पाँव रख लूँ मैं। तो ये हाल होता है। चाय आय पी ली मैंने, थोड़ी सा नाश्ता भी कर लिया, थोड़ी सा पोहा मैंने भी खा लिया। भूख लग रही थी सुबह सुबह से ना, भूख लग गई थी मेरे को भी। आठ ही बजे आज भूख लगाई <laughs> तो थोड़ी सा पोहा और चाय खा ली पी लिया। और ये तो कर नहीं रहे नाश्ता। चलो तो हम काम करना, सब काम हो गया, बस खाना बस बनाना है।
आज थोड़ी सी हेल्प इन्होंने करा दी थी तो बस मैं बाहर ऐसे ही बैठ गई थी तो इन्होंने कार्तिक को बस फटाफट से मैंने तैयार सब कर दिया था पोहा का तो बस इन्होंने बना दिया था पोहा। हाँ बस मुझसे खड़ा ही नहीं हो रहा, होए जा रहा था इस वजह से। और यहाँ पर मैं बस सारा दुख दर्द भूल के और अपने कामों में लग गई हूँ, क्योंकि काम करना भी बहुत ज़रूरी है। ये सारे काम होंगे तभी तो हम आ, कुछ कर पाएँगे। आगे तो बस मैं यहाँ पर झाड़ू अभी फिर से थोड़ा सा खाना पीना बनाने में हो जाता है ना गंदा तो मैं दोबारा से फिर से झाड़ू लगा रही हूँ। थोड़े से बर्तन हो गए हैं चाय के नाश्ते के, कार्तिक ने खाया पिया तो वही, और कुछ डब्बे निकल गए थे। हाँ सामान वामान खाली हो जाता है ना तो फिर वो डब्बे भी निकल जाते हैं तो वो मैं हाँ साथ के साथ धुल देती हूँ। तो यहाँ पर मैंने बर्तन भी हाँ, बस वॉश हो ही गए हैं बर्तन। और इसके बाद अभी मैंने पोछा नहीं लगाया है तो झाड़ू लगा कर आई हूँ। उसके बाद लास्ट में मैं पोछा लगाऊँगी क्योंकि अभी कुकर में कुछ चढ़ा कर आई थी खाना। दाल बन रही थी तो वही मैं सोचती हूँ कि कहीं गंदा ना हो जाए। तो बस अब मैं पोछा लगा दे रही हूँ आखिरी में तो पोछा भी लग गया है। काम मेरा सब कंप्लीट हो गया है। कितना भी यहाँ तकलीफ़ हो लेकिन हम औरतों को तो काम करना ही पड़ता है ना, सब भूल भाल के, क्योंकि घर संभालना होता है हम हाउस वाइफ को सब। तो इस वजह से सारे काम मैंने कर लिए हैं और बड़ी मुश्किलों से हो पाया है, लेकिन काम हो गए हैं सारे।
तो चलिए आज का वीडियो मैं यहीं पर एंड करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और एक बार और चैनल पर नए आते हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करके जाइएगा। तो हम मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में किसी और अच्छे से ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए thank you, bye bye.